साथ्यों नमस्कार मैं हरिश्चंड बढ़बार दोस्तों एक बार फिर से इस लाइव कारिक्रम में आप सभी का स्वागत करता हूँ दोस्तों आज ये कहना बड़ा जरूरी है कि अर्विंद केजरीवाल को अन्ना हजारे का स्वाप लग गया अब ये कहने में कोई डिकत नहीं होनी चाहिए आज दरसल हाई कोट में जिस प्रकार से केजरीवाल की धुलाई हुई इनके सारे निताओं की धुलाई भी बलकी कही है ये लोग कोट के बाहर जिस तरीके से बयान देते हैं जिस तरीके से लोगों को भ्रमित करते हैं उस पूरे मामले में जिस तरीके से हाई कोट ने बयान दिया और बहुती विस्तार से दोस्तों आप एक एक चीज आप भी आपको बताऊंगा तब आपको समझ में आएगा कि हाई कोट को भी पता है कि ये लोग किस प्रकार से समवधानिक व्यवस्ता से खिलबार करते हैं किस तरीके से उटपटांग बयान देते हैं किस तरीके से किसी विशय को घुमाते हैं और जूट बनाते हैं और कोट को भी कट घरे में खड़ा कर देते हैं बलकि मैं कह रहा हूँ वो सारी की सारी चीजें आज हाई कोट में साफ हो गए हम लोग तो बड़े दिनों से इंतिजार कर रहे थे न कि हाई कोट का फैसला कब आएगा तो उसके बारे में एक एक चीज आपको बताऊं लेकिन आपको एक अन्ना हजारे की भी खबर दिखाऊंगा और आज ही के दिन जो आज के दिन फैसला आया ना इसका बड़ा महत्व है आज ऐसे नहीं है जैसे ये लोग बोलते ना आत्मा भटकती है तो कई बार मैं भी मानता हूँ कि कुछ चीजे तो नियती में होती है दोस्तों और आज ही जिस तरीके से हाई कोट ने एक प्रकार से मान लिया बता द मैं और इडी की जाज के हिसाब से बताया सबूतों के हवाले से बताया तो अन्हहजार है की कहानी और बाकी चीजे और मैं आप से minute करूंगा दोस्तों कि आप कमेंट भी करे साथ में संबाद भी करें आपके बयानों को भी लूगा बहुत सारे दोलक्रिशना जी और काशीं हिमंद जी ने जैस्री राम लिखा है आप सभी को अब आपको एक एक करके खबरे दिखाता हूँ फिर मैं अन्ना हजारे तक आपको लेकर चलूँगा तो पहली बड़ी खबर तो यही थी कि अरविंद केजरिवाल को दिल्ली हाई कोट से बड़ा जटका गिरफतारी को चुन कुंगल वार को दिल्ली हाई कोट से तगड़ा जटका लगा और जटका क्या लगा यह गए थे यह बताने के लिए कि एडी ने जो गिरफतार किया है एडी की गिरफतारी अवैद है इन लोगों ने जिस तरीके से गिरफतार किया वो अवैद है और कोट ने जब सारी चीज मैं कह सकता हूँ इस मामले में कि केजरी बाल के अपराध को देखा उसके गुनाह को देखा केजरी बाल की क्राइम को देखा और एक जटके में हाई कोट ने ना केवल केजरी बाल की याचिका खारिच कर दी दोस्तों बलकि इतने सारे बयान दिये और फैसले में दिये हैं और हाई कोट ने क्या कहा अगला रिपोर्ट देखिए अदालत कानून से चलती है सियासी दबाव से नहीं खेजरी वाल की गिरफतारी को सही बताते हुए हाई कोट ने क्या क्या कहा आप सूचिए अदालत ने आज जानते हैं दोस्तों क्या कहा है अदालत ने कहा कि एन्फोर कोट के बाद बचता क्या है सुप्रिम कोट और ये मामला जैसे ही जाएगा ना आप यकीन मानिये दोस्तों कि केजरी वाल की हालत इतनी खराब हो चुकी है आज इस फैसले को सुनते ही कोट ने कहा कीडी के पास बहुत सारे सबूत हैं इसमें हवाला डीलरों के बयान करने के लिए पैसे दिये गए ये गोवा चुनाव के संबंध में मनी ट्रेल को पूरा करता है यानि जो बात सुप्रिम कोट ने कही दोस्तों कि मनी ट्रेल एक दम सपष्ट रूप से दिखता है वही बात तो हाई कोट ने कही और ये भी कहा केजरी वाल की गिरफतारी कुन का उलंगन नहीं है और दिल्ली सीम के रिमांड को अवैद नहीं कहा जा सकता है एक एक पॉइंट एक एक क्विंटल का है आप सूचिए केजरी बाल पर दिल्ली हाँ दिखिया हाई कोट ने कहा याचिका करता मनी लॉंडरिंग केस मामले में गिरफतार हुए है मुख् कि विशेश विशेशा धिकार नहीं दिया जा सकता जाच और पूश्टाच के मामले में कोई वैक्ती भले ही सीम क्यों कीूं ना हूँ उससे विशेश छूट नहीं दी जा सकती है ये अगर सही माहिने में कहूँ न दोस्तों तो केजरी बाल के मुँपर तमाचा है हाई का क्यूं कि ये आदमी इतना फरेब कर चुका है कि मैं तो आम आदमी आज हाइकोट को कहना पड़ा कि तुम आम आदमी ही हो कानून की नजर में तुम कोई खास आदमे नहीं हो मुख्यमंत्री बनने का मतलब ये नहीं हो गया कि तुम मालिक बन गए ये हाइकोट की बात बता रहा हूं कि मुख्यमंत्री समेत किसी को भी कोई विशेश विशेशा धिकार नहीं दिया जा सकता जांच और पूश्टाच के मामले में कोई वेक्ती भले ही CMQ नहीं उसे विशेश छूट नहीं दी जा सकती अब हाई कोट का एक और लाइन में पढ़ता हूं आप सूचिए यह जितना माहौल बनाते है न बाहर घुम घुम कर सडकों पर वो माहौल को इन्होंने एकदम हवा फुला फुला के एकदम से गुबारे को बढ़ा किया और एक पिन चुभो दिया हाई कोट ने सुनिये हाई क बोट ने कहा कि जज कानून से चलते हैं राजनीती से नहीं अब ये सारी चीज़े क्यों कहा गया अभी मैं आपको बताता हूँ निर्णय कानूनी सिध्धानतों पर लिखे जाते हैं नाकी राजनीतिक संबधता पर कानूनी निर्णय के दाइरे में अदालतों को केवल कानू उनकी व्याख्या करने का काम सौपा गया है नाकी राजनीती में जाने का ये लोग तो बहुत सवाल उठाते ना फस रहें गुनाव हैं बोल रहें जी चुनाव है अरे भाई चुनाव है तो है तो तुम्हें क्या छूट मिल गई कि तुम किसी कोई भी क्राइम कर दो और बोलो कि चुनाव है ये बात हाई कोट कह रही है दोस्तों और मैं आपको जो दिली हाई कोट में जस्टिस स्वर्ण कांता शर्मा जो फैसले सुनाते वे कहा कोट अनकोट में पढ़ रहा हूं मैं आपको एडी द्वारा एकत्र की गई सामगरी से पता चलता है कि केजरी बाल न सिर्फ इस पूरी साजिश में शामिल थे बड़े ध्यान से सुनिए दोस्तों एडी द्वारा एकत्र की गई सामगरी से पता चलता है कि केजरी बाल न सिर्फ इस पूरी साजिश में शामिल थे बलकि रिश्वत लेने और इस क्राइम को लेकर जो चीजें हुई वो उसमें भी शामिल थे महा भ्रष्ट केजरी बाल ना केवल रिश्वत लेने में शामिल थे बलकि जो कुछ भी होती रही उसमें भी शामिल थे आगे देखिए आम आदमी पार्टी के राष्ट्रिय संयोजक के रूप में केजरी बाल खुद शराब नीती बनाने के साथ साथ रिश्वत का पैसा जमा करने में भी शामिल थे इसके बाद तो कुछ बचता ही नहीं है मैंने जब देखा मैं जब ये ब्रेकिंग न्यूज देख रहा था और ये समेट रहा था दोस्तों चीजों को तब मुझे लगा कि अब तो इस आदमी को शर मानी चाहिए इसको तो तुरंत स्तीफा दे देना चाहिए बोलना चाहिए कि मैं जीवन में राजनीती नहीं करूँगा इसी आदमी ने कहा था ना कि सत्ता में बड़ी बीमारी होती है जो आदमी में बैठता है वो भ्रेष्ट हो जाता है खुद कहा था ये भ्रेष्ट हो चुका और महा भ्रेष्ट हो चुका है और ये हाई कोट के फैसले में लिखा गया है दोस्तों मीना कुलकरनी जी लिख रही है विद इस वीडियो एड आफ कॉंग्रेस ओन इंफलेशन टोटल रॉंग जीडिपी ग्रोथ आप दूसरी चीज बता रहे हैं और डॉक्टर एस्पी सिंग जै हो क्रिशन कनहिया की ये तो महा भ्रेष्ट भ्रेष्टाचारी और पूरा केजरी गैंग नवीन जी लिख रहे हैं नवरात्रों के प्रारंब होते ही बहतरीन आपनिंग अब देखिए दोस्तों कोट के बारे में थोड़ा सा म कहानिय वो भी दिखाऊंगा लेकिन आपसे संबाद भी होते रहे तो और जरा मज़ा आएगा दोस्तों कोट ने ये भी कहा कि केंद्रिये जांच एजंसी द्वारा पंकज बंसल मामले में निर्धारित कानून के सभी आदेशों का पालन किया गया केजरी बाल को हिरासत में भेजने का मजिस्ट्रेट अदालत का आदेश भी तर्क संगत आदेश था यानि सारी कोट सबकी कारवाई अच्छी है केजरी बाल के वकील ने सरकारी गवाहों द्वारा के खिलाफ दिये गए बयानों की सत्यता पर भी सवाल उठाया था दलील दी गई कि ये बयान उनकी रिहाई और चुनाव लड़ने के लिए टिकट के बदले में दिये गए हाला की बड़े ध्यान से सुनिए अदालत ने हाला की सपष्ट कर दिया कि सरकारी गवाहों के बयान अदालतों द्वारा दर्ज किये जाते हैं जांच एजंसी द्वारा नहीं ये आदमी पढ़ा लि जो गवाह है ना उसके बयान अदालत ने दर्ज किये हैं एजंसी ने नहीं ऐसा नहीं है कि डंडा लेके खड़ी एजंसी या पिस्टल तान के खड़ी है या उल्टा लटका दिया है को थर्ड डिगरी टॉर्चर कर नहीं अदालत में बयान हुए है और ये महा भ्रस्ट सर जिरिवाल ने आप देखिए आगे मैं आपको कोट का कोट अनकोट में पढ़कर सुनाता हूं भागवत सिंग जी लिखते हैं नया इतिहास नय साल को बना जाय भवानी माता ने एक राक्षस के साथ न्याई किया संतोष जी लिख रहे है धनिवाद सर आपने जल्दी नया वीडियो तयार किया संतोष जी बहुत बहुत धनिवाद देखिए भाईया आप लोगों ने अगर मेरा आज का गीत नहीं देखा है तो प्लीज देखिएगा मैंने खुद लिखा है और खुद गाया है और मैंने मेरे उपर ही पूरा वीडियो है तो आप एच्वी मेलोडी कहता हूं कोट के बात को कोट अनकोट में बता रहा हूं अनुमोधन करता के बयान दर्च करने के तरीके पर संदेह करना न्याइक प्रिक्रिया पर आक्षेप लगाने के समान होगा यह हाई कोट ने कहा कि जिस एप्रूबर जिस गवाह के बयान पर आप सवाल खड़ा कर र और अनुमोधन करता का कानून सौ साल से भी अधिक पुराना है ये कोई एक साल पुराना कानून नहीं है जिससे ऐसा लगे कि इसे गलत तरीके से लागू किया गया है और केजरी बाल के बारे में जब यह मैं पढ़ रहा हूँ दोस्तों तो मैं बता सकता हूं कि केजरी बाल वो आदमी है जिसको लगता है ना कि अगर वो सुबह उठते और उन्होंने सूरज पहला देख लिया तो उनको लगता है कि पहली बार ही सूरज उगा होगा अगर उन्होंने कोई काम किया वो किसी गाड़ी में बैठ गये तो उनको लगेगा कि मैं ही पहला अदमी हो जो जीवन में गाड़ी बैठा होगा अगर उन्होंने गंगा में डुपकी लगाई होगी तो बोलेंगे कि मैंने ही पहली बार जीवन में डुपकी लगाई अब तर्क तो कुछ भी हो सकता है ना मान लीजिए उन्होंने गंगा में डुपकी लगाई वो बोलेंगे कि मैं पहला आदमी हूँ जिसने गंगा में डुपकी लगाई आप बोलें अरे कैसा जुठा आदमी है यार तुम दिख रहा है यहां पे हजारों आदमी तो बोलेगा उससे क्या हुआ मेरा डियने वाला आदमी नहीं मिलेगा आपको अब बताए कि डियने किसी का मिलता ही नहीं है तो यह आदमी उस लेबल का है और इसलिए कोट को यह कहना पड़ा कि जिस कानून पे सवाल उठा रहे हो और वो जाज इजिंसियों ने तो बयान भी ने लिया वो तो कोट ने लिया है अदालत में लिया गया है अब कोट ने क्या कहा एक और बात आपको सुनाता हूँ कोट अनकोट में सुना रहा हूँ दोस्तों चुनाव लड़ने के लिए टिकट कौन देता है ये चुनावी बॉंड कौन खरीदता है ये अदालत की चिंता नहीं है ये वहाँ पर पहुँँच गए है बात हो रही है जानते हैं बात हो रही है भिष्टाचार के मामले की गिरफ्तारी की एडी के कारवाई की शराब घोटाले की और ये कोट पहुँच के क्या करते हैं जा अदालत में जाकर के बॉंड की बात करने लगे ये अदालत में जाकर चुनाव की बात करने लगे अदालत को इससे क्या लेना देना आपने गुनाह किया या नहीं किया सवाल सिर्फ इस बात पे ठिका है और ये तो इमानदारी की ठिकेदारी करने वाले लोग है अब आगे मै पढ़ता हूँ कोट ने ये भी कहा कि केजरी बाल को उचित चरण में गवाहों से क्रॉस एग्जामिनेशन कराने की अनुमती दी जाएगी केजरी बाल पे डंडे पड़े हैं मैं तो थपड कह रहा हूँ ना कोट ने डंडे मारे है क्रॉस एक्जामिनेशन करने के अनुमती दी जाएगी सारा जूट बाहर आ जाएगा और आजकल मैं एक वीडियो वाइरल हो रहा है केजरी बाल का पता नहीं आपने देखा के नहीं आपकी अदालत में रजज़त शर्मा जी सवाल पूछते हैं वो पूछ कुछ और रहे हैं बता कुछ और रहे हैं जना वो वीडियो तो मैं आपको दिखा नहीं पाऊंगा कॉपी रैट का इश्यू होगा मगर बड़ा जबरदस्त क्लिप है चार-पांच मिनट का वो पूछ रहे हैं आम के बारे में वो बता रहे हैं इमली के बारे में फिर पूछ रहे हैं वो आम के बारे में फिर इमली के बारे में बता रहे हैं वो बता ही नहीं रहे हैं सूचिए ED को क्या पानी पिलाया होगा लेकिन ED में इस समय सही अधिकारी बैटे हैं इनसे बड़े वाले अधिकारी है यह IRS हो करके तो भ्रस्ट निकले वो भ्रस्ट नहीं है मैं कह सकता हूँ दावे के साथ आगे की बात सुनिए दोस्तों कोट ने कहा दस्तावेजों की आपूर्ती न होने और अनुमोदन करताओं के पहले के बयानों के सवाल पर मैंने कहा है कि आप ट्राइल के उचित चरण में दस्तावेजों का निरिक्षन करने के हकदार हैं हाला कि यह चरण नहीं है के इजरीबाल ने बहुत ठगा है दोस्तों और इडी के पास ऐसे ही बहुत मजबूत आधार नहीं है नौनों समन को इनौने ठुकरा दिया और जबाब देने की जगा कुछ के कुछ कहते रहे सत्य मेव जैते लिख रहे हैं जन्ना जजारे आंसन धारी का गया आशा मंत्री लिख रही है किरण बेदी से भी पूछताच होनी चाहिए वो क्यों आंदोलन से जुड़ी थी अब इन्होंने अलगी ये भी लग रहा आप के जरीबाल के तर्च पे क्यों जा रही है मैडम उशा रानी ठाकूर आज पहली नवरात्रिये पर देविये शक्ती जागरित हो गई है अब राक्षरसी शक्तियों का नाश्त तै है ये उशा रानी ठाकूर जी लिख रही है और स्रेश्ट लिख रहा है जात से केजरीवाल की सच्चाई दूद का दूद पानी का पानी परसूराम जी लिख रहा है परणाम सर एनाई ये ओलसो शुड कीप एन आई अन दिस परसन ये बात तो मैं मानता हूँ परसूराम जी एनाई ये तो अब निश्यत रूप से उसकी भूमिका बढ़े गया और जब ये खालिस्तान और बाकी चीजों का मामला आया तो मैं मानता हूँ अपनी बात अना इसे कॉमिनिस्ट एजेंट लिख रहे हैं राजकुमार केजरी की सही जगह तिहार डेली है अब आपको मैं दोस्तो थोड़ा ख़बर में आगे लेकर चलता हूँ ये ख़बर देखिए बार एंड बेंच डेली हाई कोर्ट रिजेक्ट्स अरविंद केजरीवाल प्ली चैलेंजिंग एडी अरेस्ट एंड रिमांड एन एक्साइज पॉलिसी केस अब मैं आपको थोड़ा सा कोट अनकोट में कुछ बयान सुनाना चाहता हूँ बहुत महत्पोर्ण है डिली हाई कोट में जस्टिस स्वर्ण कांता शर्मा ने आगे कहा केजरी बाल की दो हजार चौबिस लोक सभा चुनाव की घोशणा के बाद जो इनोंने गिरफ्तारी का तर्क दिया ना उस पर कह रही है जस्टिस स्वर्ण कांता शर्मा सुनिये इसका मतलब यह हुआ दोस्तों कि गोट इस बात को विचार करती है यह उसका उपीनियन है कि जो एक्क्यूस्ट को गिरफ्तार किया गया है या रिमांड में लिया गया है वो दरसल कानून के मताबिक लिया गया है चुनाव से इसका कोई लेना देना नहीं यह बार बार चुनाव से जोड रहे है चुनाव से क्या लेना देना भाई तुमने ब्रेश्टाचार किया या नहीं किया ये बताओ तुमारी गिरफतारी ब्रेश्टाचार क्या अधार पर हुई है या नहीं हुई है तुम चुनाव से जोड रहे हैं कोटने का है आगे देखिए स्री अरवेंद केजरिवाल स्री के केजरीबाल को जरूर पता होगा कि लोकसभा की तारीखें कब आएंगे। उनको ये भी पता होगा, जरूर पता होगा कि इलेक्शन कब होंगे। अब आगे की बात मैं आपको थोड़ा सुनाता हूँ, सुनिये। हाई कोट ने केजरीबाल की इस दलील को भी नकार दिया दोस्तों कि उनसे पूछताच वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये भी हो सकती थी। ये बार-बार बूलते थे, कि वीडियो कॉन्फरेंसिंग से कर लो जी, ये तो पहला ऐसा दुनिया का मामला है, जहां पर आरोपी भ्रष्टाचार का वो तैक करना चाहता है कि हमसे कौन पूछेगा, हमसे कब पूछताच होगी, हमसे क्या सवाल पूछा जाएगा, हमारी भूमिका किस प्रकार की होगी, ये तो गजब लोग है, ये महा भ्रष्ट आदमी की तो सबसे बड़ी निशानी है, ये सर्टिफिकेट बाटते थे, बैमानों की लिस्ट बाटते थे, याद है न आपको, उस समय भी इतनी बड़ी भूमिका नहीं थी, और ये सादमी के और अरविंद केजरिवाल के बारे में बोलने में इसलिए जरा सा भी माया मोह नहीं होता, क्योंकि इस आदमी ने इस देश की राजनीती को बदनाम किया दोस्तों, खराब किया है, अब आपको मैं आगे कोट का उब्जर्विशन बताता हूँ, फैसले की बात बतारा हूँ अब्जर्वेशन क्या है, हाई केजरिवाल ने दलील दी थी कि वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये भी पूछताच हो सकती है, कोट ने क्या कहा है, इस नॉट फार दी अक्यूस्ट तो डिसाइड हाँ देशन इस तो बी डन, एक्यूस्ट डिसाइड नहीं कर सकता, क्यों उसकी जाँच कब होगी, कैसे होगी, ये आरूपी तै नहीं कर सकता, इट कैनोट भी, एस पर दी कन्वीनियन्स अब दी एक्यूस्ट, ये आरूपी की सुविधा से भी नहीं हो सकता, ये कोट ने कहा है, देर कैनोट भी एनी स्पेसिफिक प्रिविलेज फॉर एनीवन, इ न दोस्तों, प्रष्टाचार के शिखर पर, शीश महल पर बैठने वाला ये आदमी, खुद को दिल्ली का मालिक बता चुका है, भूल तो नहीं कहें बयान, मिल जाएगा, मैं कई बार सुना चुका हूँ, ये कहा था कि मैं दिल्ली का मालिक हूँ, और मैं ही मालिक हूँ, म सरकारी घर में इनों ने करोडों रुप्य फूंग दिये, जनता के टैक्स के, शाम कश्यप जी लिखते हैं, ये केजरीवाल का चमचा संजे सिंग कह रहा है, कि शराब घोटाला हमने नहीं बीजे पीने किया है, शाम जी इसलिए, ये बात बोलने की वज़ा इसलिए, मैं तो आपको कोट अनकोट में दिखा रहा हूँ, अरविंद कुमार जी लिख रहा है, केजरीवाल ने राजनीती की परिभाशा बदलने की कोशिश की है, और देश को अराजकता में ले जाने की कोशिश करी है, अरविंद जी परिभाशा तो बदल दी इसने, ये तो याद कि या जाएगा यह अतिहासिक पुरुष हो गया यह पुरुष नहीं है यह महा पुरुष है और महा में आप inके लिए इनको कूप का पुरुष बूलिए कुप पुरुष कि क्यूंकि नौने भारती राजनीति को इतना खराप कर दिया जो आज तक किसी ने नहीं किया पवन अगरवाल जी लिख रहे हैं हिंदी नव वर्ष की शुरुवात में ही एक हैंकारी फिर कट गया आपका हिमंद सत्पती जी लिख रहे हैं सर डोंट वरी वेरी सून सीजे आई चंद्रचूड विल पर्मिट फॉर केजरिवाल बेल अब देखिये अमंद जी ये तो कानून का है अब क्या मैं इस पे कहूं सनातनी पुष्पा जी लिख रही हैं केजरिवाल तो देश का दुश्मन है इसे तो ऐसे ही सजा मिलनी और असीम सरकार आप कुछ बेंगॉल में भी बोलिये वाई देर इस नो एक्शन इन बेंगॉल बाई गवर्मेंट ऑफ इंडिया असीम जी केजरिवाल की बात कह रहा हूं मैं वैसे फिर भी मैं आपको बता दू कि बंगाल में भारत सरकार बहुत सक्री है लेकिन सरकार सक् चुनाव का समय है बड़ चुनावायों की नजर गहरी है हाई कोट की नजर गहरी है ये जो कहते हैं ना कि बहुत फड़ फड़ाना वो फड़ फड़ाहट इसलिए है बंगाल में बड़ी जबर्दस्त कारवाई हो रही है अगर आप बंगाल की संस्कृति को समझे तो वहा किसी दिन आपको दिखाऊंगा क्या क्या हुआ है केजरी वाल की कहानी को किजरी वाल में आई बहुत सारी चीज़ें तो थोड़ा मैं प्रशनोतरी स्टाइल में बताता हूँ सवाल-जवाब और ग्रैफिक्स दिखाऊंगा सवाल मैं खुद पढ़ दूँंगा आपको आम को समझ में आए कि ये लोग कैसे जूठ होते हैं आम आदमी पार्टी कहती है there is no evidence against केजरिवाल मैं आपको बारेंड बेंच का ये ग्राफिक्स दिखा रहा हूँ हम आदमी पार्टी कहती है कि केजरिवाल के खिलाब कोई सबूत नहीं है जब आप देखिए कोट का है ED was able to place enough material we have gone through the statement which completes the chain and shows that the money was sent to goa election ED ने जितने भी दस्तावेज जमा किये हैं सबूत इकठा किये हैं वो enough है और हम उसे देखा है हमने पूरे statement को देखा है पूरा chain को देखा है और ये साब पता चलता है कि इस पैसे का इस घूस का गोवा चुनाव में इस्तेमाल किया गया आगे चलिए एक और सवाल जवाब आपको दिखाता हूँ हम आदमी पार्टी कहती है कि why did they arrest a sitting chief minister इन लोगों ने एक sitting chief minister को गिरफतार कर लिया ये कह रहे है कोर्ट ने क्या कहा जरा सुनिए there cannot be any specific privilege for anyone including the chief minister किसी के लिए कोई राजसी ठाट बाट नहीं हो सकता privilege नहीं हो सकता साफ लिखा है अब वो चाहे कोई मुख्यमंत्री क्यों ना हो ये आदमी तो आम आदमी पाटी नाम रखा क्यों कि मुख्यमंत्री राष्टपती प्रधान मत्री सब एक जैसा है हम आम आदमी है हम वेगनार्स से चलेंगे हम बड़ी बड़ी कमीज पहनेंगे हम लाल बती नहीं लगाएंगे हम सुरक्षा नहीं लेंगे हम बंगला नहीं लेंगे इस आदमी ने सब कुछ ले लिया बड़ा बंगला ले लिया शीश महल बड़ी बड़ी गाडियां गाडियों का काफिला जेट और प्राइवेट हवाई जाहाद सब कुछ और अब ये सुविधा भी चाहता है कि हमारे लिया अलग से ट्रीटमेंट हो आप देखिये ना विशंभर पांडा जी लिखते हैं इंटेलिजेंट आई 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 टीन केजरिवाल नाव टेस्टिंग और सुनील अगरवाल भोपाल से लिखते हैं प्रिशान भूशन संतोष हेगडे कुमार विश्वास मैंग गांधी आप सामने आईएगा आम आदमी पार्टी की कमान समाल लो केजरिवाल की चंडाल चौकडी को बाहर करो इनको डर था संतोष जी सुनील अगरवाल जी तभी तो ये सब किया उन लोग को पहले ही बाहर कर दिया अब तो रीड़ वाले लोग बचे ही नहीं है वो तो मैंने आज सुबे एक वीडियो दिखाया पता नहीं आपने देखा कि नहीं कि वो पांच सांसद साथ में से पांच राज सभा के सांसदों ने इनकी बात ही नहीं मानी कुछ नहीं कहा है वो मैं मानता हूं रीड़ वाले लोग इसके बाद परमात्मा नंद बर्मा ये बंदा जेल में भी भरिश्चाचार शुरू कर देगा चलिए मैं सवाल जबाब के कुछ सिलसिले को और आगे बढ़ाता हूं ये देखिए आम आदमी पाठी कहती है तेस्टिमनी ऑफ एप्रूवर वास टेकें ओड़ी टॉर्गेट केजरिवाल जो एप्रूवर है उसको उसकी बात को इसलिए लिया गया कि केजरिवाल को टारगेट किया जा सकी अब देखिए कोट ने क्या कहा बड़े ध्यान से देखिए दोस्त order में the law of approver is over hundred years old and not one year old it cannot be suggested that it was enacted to implicate the present petitioner यानि केजरी वाल यह कहा गया कोट के द्वारा कि यह जो कानून approver वाला यह तो 100 साल से भी अधिक पुराना है यह एक साल पुराना तो नहीं है और ऐसा भी नहीं है कि केजरी वाल के लिए लाया गया है तो तुम्हारे लिए इसको जो आदमी होता है ना जिसके दिमाग में हमेशा संशय गूमता रहता है ना उसको लगता है सब मेरे लिए हो गया एक इस दिन यह मांसिक रूप से बिमार ना हो यह भी देखना पड़ेगा क्योंकि यह तो बता चुके है कि मेरी आत्मा घूम रही है पता है ना आपको जेल जाते ही बोलने लगे कि इनकी आत्मा घूम रही है बाहर बे यह शहीद बताने लगी इनकी पत्नीन को बुलने लगी स्वतंत्रता अंदोलन में यह शहीद हो चुके थे आप बताईए सौ साल पुराना कानून और कह रहे हैं कि मेरे लिए सब किया जा रहा है आगे बढ़िए एक और सवाल जवाब आम आदमी पार्टी कहती है केजरीवाल की जो गिरफतारी है वो इल्लीगल है अब कोट ने क्या कहा सुनिये केजरीवाल अरेस्ट इस परफेक्टली लीगल केजरीवाल की गिरफतारी लीगल है इसमें इल्लीगल कुछ नहीं है देख लीजे तो यह सारी चीजे दोस्तों म कमेंट फिर मैं नीचे बढ़ता हूँ राजकुमार जी लिख रहा है अर्विंद केजरिबाल को आम कैदी की तरह ही जेल में सुविधा मिलनी चाहिए प्यार सिंग अहलू वालिया अब देखें यह सारा होने के बाद हुआ क्या वो भी समझा देता हूँ आम आदमी पार्टी दोस्तों बड़ी चालाग पार्टी है जानते ही क्या किया यह सूत्रों के हवाले से खबर फैला दी कि हम हाई कोट से सहमत नहीं है जब कोट इनके फेवर में फैसला सुनाता है तब यह सत्यमेव जयते कहने लगते है और जब कोट का फैसला इनके फेवर में नहीं होता है तो यह असत्यमेव जयते करने लगते है और उसके बाद दिखे ना ये मैं आपको एन आई का ट्वीट दिखा रहा हूं वीडियो में नहीं दिखा सकता आप लीडर सौरभ भारदवास सेज वी डू नोट अग्री विद अग्री विद दिसिजन तुडे वी विल गो टू दा सुप्रीम कोट अगेंस्ट इट जाए न लेगिन इसको खबर बना करके पूरा एकदम मसालेदार बना दिया ये किया इन्हों ने आगे बढ़िए ये देखिए हाई कोट से जटका लगने के बाद अब क्या करेंगे अरविंद केजरेवाल आप ने लिया बड़ा फैसला अब हाई कोट के फैसले में भी इनको सजा से काम नहीं जलेगा दोस्ता ऐसे लोगों को जब सजा होती है ना तो लोगों को सजा होते हुए दिखना भी चाहिए पता चलना चाहिए एक एक कहानी हमारे आपके सामने आना चाहिए आप सहमत है या नहीं बताईएगा कि केजरीवाल की सजा परियाप्त नहीं है बलकि उन सारे मुद्दों का सामने आना बाहर निकलना जरूरी है कि कैसे एक पढ़ा लिखा ये आदमी देश को ठग सकता है इसकी मनशाथ क्या थी इसके दिमाग में क्या चल रहा था इनका तो पूरा स्टेटमेंट रिकॉर्ड होना चाहिए और हो भी रहा है मेरे ख्याल से और ये मामला दोस्तों बड़ा गंभीर है ध्यान रखिये ये मामला 2021-22 का है जो ये बोल रहना कि चुनाव की बज़े से हो गया 2021-22 में ही ये शराबनीती लागू की थी उसके बाद इनको समझ में आ गया कि हमने गड़बड़ी की है शराबनीती बापस ले ली लेकिन तब तो तो तीर कमान से निकल चुकी थी सैखडो करोड रुपे कमा चुके थे तुरंत एल जी ने जाच के आदेश दे दिये बाद में ये मामला बढ़ता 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 दरजनों लोग गिरफतार हुए और आखिरकार 21 मार्च को अरविंद केजरीबाल की गिरफतारी हुई और 15 अप्रैल तक इनको न्याई खिरासत में भेज दिया गया और केजरीबाल ने जिस तरीके से ये काम किया उसके बाद भारतिय जनता पार्टी को ये कहने का मौका मिला दोस्तों कि केजरीबाल का एहंकार तूट गया है लेकिन आपको लगता है कि खेजरीबाल का एहंकार तूटा है ये आदमी तो बोल चुका है ना ये तो लेफ्टिस्ट मानसिक्ता का आदमी है दोस्तों अब आप देखिए एक और दिखा देता हूँ आजी की रिपोर्ट है अब ये सब नहीं नहीं खबरे प्लांट करते रहेंगे मैं आपको दो अच्छे ट्वीट दिखाता हूँ लेकिन उससे पहले काशी संतोष विश्वनाद जी लिख रहे है अन्ना हजारे के पीछे छूरा घोप कर सीएम बना है मदन सिंग जी लिख रहे है इस केजरीवाल स्पेशल कंट्रीमेन आफ इंडिया कुलदीप संबली जी लिख रहे है मासिब ब्लो टू आप केजरीवाल अरेस्ट इस नॉट इलिगल एस डैली हाइकोड डिलिवर्स जॉल टू डैली सीएम इसके मिश्रा जी लिख रहे है कैसे काम कर सकते हैं बिलकुल आप शही चेह रहे हैं इसके मिश्रा जी ये वही तरिका अर्विंद कुमार जी लिख रहे है केजरीवाल के वकील भी राहुल के ही वकील है और इन लोगों का कहना है कि हमारे लिए अलग कानून होना चीह बिल्कुल सही कारविन जी आपने सच्चु प्रसाद सर जी नमस्कार आपकी समझाने का तरीका अती सुन्दर है थैंक्यू सच्चु जी विराच चाहू शीश महल वाले तो गयो भईया गयो देखिए अब दो ट्वीट दिखाता हूँ मैं बड़ा अच्छा लगा मुझे दो इसलिए दिखा रहा हूँ केजरीबाल ने 2014 में एक कथित भ्रस्ट नेताओं के लिस्ट बनाई थी उन कथित करप्ट नेताओं के खिलाब भी किसी कोट ने इतनी सक्त टिपड़े नहीं की थी जितनी आज माननीय उच्च न्यायले ने खुद केजरीबाल के खिलाफ की है पाप जो करते हैं न वो कहीं न कहीं तो भोगना पड़ेगा न तो ये आदमी दूसरों को सर्टिफिकेट बाढ़ता था बिना सबूत के बाद मैं माफी मांग ली लेकिन ये सब दस्तवेज लेके आता था चार दस बीस पन्ने उठा लिया बस पढ़ देता था और कहता था मैं ही मांदार मैं जिसको बोल रहा हूँ वो ही बरस्टा चारी कोट का चारी कुछ ने आज देखिए कोट इनके बारे में बता रही है और हाई कोट एक और मैं ट्वीट आपको दिखाता हूं दोस्तों ये देखिए अंकित गुपता का दिल्ली हाई कोट ने अरविंद जिजरिवाल की सिर्फ याचिका ही खारीज नहीं की बलकि उन तमाम दलीलों को भी खारीज किया जो कोट के अंदर और कोट के बाहर दी जा रही थी फिर चाहे वो गिरफतारी की टाइमिंग को लेकर हो सह आरोपियों के सरकारी गवाह बनने को लेकर या इलेक्टोरल बॉं वही सारी बात हाई कोट में जाकर उतार दिया बोलते हैं चुनाव के समय इलेक्टोरल बॉंड गवाज ये नहीं है वो नहीं है फलनाने डिकनाने सब बोलते हैं और कोट ने एक-एक मुद्दे पर जवाब दिया है लेकिन सिर्फ केजरिवालने में खबर और दिखाता हू ये देखिए आप विधायक अमान अतुल्ला खान की बढ़ी मुश्किले कोट ने किया समन जानिये पूरा मामला और ये भी आज की ही खबर है ये पूरी भ्रेष्ट पार्टी है आम आदमी पार्टी तो बोलिये ही मत दिल्ली की सत्ता धारी आम आदमी पार्टी के विधाय ये लक अमान अतुल्ला खान को कोट ने समन किया है दिल्ली की राउ जिवन्यो कोट ने उन्हें 20 अपरेल को पेश होने का आदेश दिया है वक्फ बोर्ड में ये लक कहानी है वक्फ बोर्ड में कथित भरती अनियमिताओं से जुड़े मनी लॉंडरिंग केस में उन्हें स समन किया गया है इस सिलसिले में एडी ने भी खान को कई बार समन भेजा था दरसल अमान उतुल्ला खान पर दिल्ली वक्फ बोट का चेर्मेन रहते हुए वित्तिय अनिय में ताय करने का आरोप है मनी लॉंडरिंग से जुड़े इस मामले में एडी उनके ठिकानों पर पहले चापे मारी भी कर चुकी है गजब है एजेंसिया तो गजब खाम कर रही मैं तो फैन हो गया भीया गज़ानन पवार जी लिख रहे हैं कोट की डाट का भी इन पर असर नहीं होता है और योगिंदर जी लिख रहे हैं हरीश जी आज एक नहीं कई कहावत भी बन गई है कि ज यूँ कहा मैंने कि अन्ना हजारे का स्टाप लग गया आज का दिन बड़ा विशेश है दोस्तों आज 9 अप्रेल है 9 अप्रेल को एक तरीके से जो हाई कोट का आदेश है उससे साफ हो गया कि केजरीवाल भ्रष्टाचारी है एडी की जाँच में ये तथ्य सामने आ रहा है कि केजरीवाल ना किबल भ्रष्टाचार में शामिल रहा बलकि उन सभी चीजों में शामिल रहा जहां जहां भ्रष्टाचार होता हुआ दिख रहा है मनी ट्रेल का पता चल रहा है करोडों रुपिये गोवा चुनाओं में खर्च किये गए और धेर सारे लोगों के बयान है और ये कब पता चला? 9 अपरेल को और 9 अपरेल क्या है जरद देखिये अन्ना हजारे ने आज के ही दिन अपना भ्रष्टा चार विरोधी आंदोलन खत्म किया था जानी आज की महत्पूर्ण घटना है मैं पढ़ देता हूँ जो लिखा है ये 2011 की बात है दोस्तो सरकार द्वारा लोगपाल कानून बनाने की मांग मान लेने के बाद अन्ना हजारे ने 95 घंटे से जारी अपना आमरण अंशन शमाप्त कर दिया था और आपको पता है ना कि केजरीबाल अन्ना अंदोलन की पैदाईश है इस अंदोलन में ठगने के बाद इस आदमी ने सत्ता हासिल की और पहले बोलते थे अन्ना जी नहीं तो हम कहा अन्ना जी को छोड़ भी और बाद में अन्ना हजारी का देखिए जब केजरीबाल की गिरफतारी हुई तो लोग पहुँचे अन्ना हजारे जी से पूछने के लिए कैसा लग रहा आपको क्या लिखा देखिए मैंने दो बार चिठी लिखी मुझे उनके हाल पर दुख नहीं होता केजरीबाल की गिरफतारी पर बोले अन्ना हजारे तो अन्ना हजारे इन लोगों को लेकर इतने मतलब मायूस हो गए निराश हो गए ठग गए कि आखिर मैं बोलना पड़ा भाया छोड़ो या अब इन लोगों पर कोई दुख नहीं होता तो ये है दोस्तों स्ट्राप कम से कम अन्ना हजारे के मांदार आदमी है इसको बोलने में कहीं दिक्कत नहीं है और इसी लिए मैं बोल रहा था कि अन्ना हजारे का केजरी बाग को श्राप लग गया तो बहुत बहुत दोस्तों मैंने सारी चीज़े आपको दिखा दी सारी कहानिया एक साथ आज हाई कोट में जितनी बड़ी बड़ी चीज़े हुई जो बहुत महत्पूर्ण है खास करके इसलिए क्योंकि इसको आप मिसाल के तौर पे लीजिए सुप्रिम कोट भी इसी प्रकार की बात कह चुका है सिसोधिया के मामले हाई कोट ने भी वही बात की लोवर कोट ने भी वही बात की अब ये लोग चाहे कितना भी नेरेटिव फैला ले लेकिन भ्रष्टाचार के मामले में बच नहीं सकते ये तै है और जल्द ही इस केस की सुनवाई होने के बाद चाशिट फाइल होने के बाद इसमें सजा होगी आप लिख लिजिए और लोग मैं जिस तरीके से आपके कमेंट को देख रहा हूँ मुझे लगता है कि आप में जनता में इतनी खुशी है एक भ्रष्टाचारी आदमी भ्रष्टाचारी तो बहुत होते हैं सजा भी होती लेकिन एक आदमी करोडों लोगों को ठगने के बाद इमानदारी का अंदोलन चलाने के बाद भ्रष्टाचार में इस तरह से लिप्त हो जाए तो लोगों का दुख बढ़ जाता है और इसलिए इस प्रकार की खुशी दिखाई पड़ती है तो आपसे एक बार फिर निवेदन करूँगा दोस्तों ये कहानी तो है अब कुछ लोगों का मैं देख रहा हूँ कि आपने गाने को लेकर के बहुत सारी चीजे कहीं है मैं आपको एक जलक दिखा रहा हूँ कि आज मैंने कौन सा भजन अपलोड किया है और ये भजन बड़े ध्यान से देखिए ये भजन मैंने खुद लिखा है नवरात्री पर मैंने ये पोस्त किया है मैंने खुद लिखा है मैंने खुद गाया है और मैं ही इस वीडियो में हूँ मैं चाहता हूँ कि एक जलक जरा इस गाने का आप देखिए तो ही तो यहां तू वहां तू सारे जग में है तू मन में तू तन में तू कण कण में है तू राम तो, शाम तो, वरह वा मन्धि तो, सिता तो, राधा तो, सारे जग की मा तो तो ही तो, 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 तो ही तो तो यह गीत आपने सुना दोस्तों बहुत सारे लोगों के कमेंट आ रहे हैं लेकिन धन से लोगों तक पहुच नहीं पा रहा है बहुत सारी चीजें हैं सिमाए हैं बट सर्फ आपके फ्रेम की वज़ा से जो लोगों ने कहा उसकी वज़ा से ये कोशिश शुरू की है कि संगीत के जरी अपने सनातन संस्गिती के प्रती जो हम एक दूसरे के साथ संबाद करते हैं अपनी भावनाओं का एक संयोजन करते हैं तो उसी वज़ा से ये गीत लिखने की कोशिश की दोस्तों बहुत स्रम करना पढ़ता है इसमें बहुत सारी चीज़ें लगती हैं संसाधन लगाने पढ़ते हैं तब ये जाकर बना है और बिल्कुल मॉलिक है कोई पैरोडी भी नहीं है कि किसी गाने पर बिठा करके मैंने खुद कंपोज भी किया है तो मैं उम्मिद करता हूँ कि आपका प्रेम गीतों की इस दुनिया में भी मिलेगा और आपको पसंद आएगा H.B. Melody वहाँ नियमित रुप से हर हटे एक दो गाने अपलोड करता हूँ तो उस चैनल पर जाएए H.B. Melody और बहाँ पर देखिए, कमेंट कीजिए, बताइए कि आपको कैसा लग रहा है और बाकी इस चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कीजिए, कमेंट कीजिए दोस्तों ताकि आपसे संबाद भी होता रहे और मैं लाइव हूँ तो जरा और कुछ संबाद करता हूँ आपसे कृष्णा हलदर जी, काशी जी, हिमंत जी, किरीट पटेल जी, काशी जी, गवल जी, जगत जी, निशा, चुररिया जी आप सभी को जैसी आराम ललन तरिपाथी जी, अजय रामपाल जी, यूर प्रिजेंटेशन इस आलवेज आई कैचिंग शायद आपका पढ़ लिया सत्य मेव जैते बनवाल सर आप बारिकी से निरिक्षन करते हैं प्रमोत कुमार साहू जी, वाइके गवल जी, आशा मंत्री जी, बिजय शाओ जी, गोपाल सिंग कुश्वाहा जी, और मीना कुलकर्नी जी, के टीम बफल जी, राधा रमन कुल्स्रेष्ट जी, पूजा जी, नवीन जी, प्रकाश जी, सतीश जी, सब को नमस्ते करता हूँ, राध सिंग लिखते हैं, सर मैंने आपको पहले भी कहा था, कि टॉर्च लेकर ढूंडोगे, के इजरी बाल जैसा बैमान नहीं मिलेगा, राजू यादव जी, जैसिया राम संदीब जी, क्रिश्ना हल्दर जी, मोहन यादव जी, और थोड़ा नीचे जाता हूँ, मैं संतोष रिवाले जी, मैं आपको लाइब सुन रहा हूँ, वो गाना सुनूंगा, सर, अच्छा, संतोष जी, थैंक्यू, तो आप संतोष रिवाले जी, आप कमेंट जरूर कीजेगा, महाँ पर, मैं देखूंगा, आपसे फिर संभाद वहाँ भी करूँगा, मनोज मिश्रा जी लिख रहे हैं, हरीश सर, चैत, नवरात्री की बहुत बहुत बदाई, थैंक्यू, आपको भी मनोज जी, बाबू, बाबू, शांक, पता निए, जैसिया राम, मगन मंडालिया जी, और विजय शर्मा जी लिखते हैं, आप बहुत म माफियाओं का सरगना गैंक से चलाता है, जेपी जी, बिंदु शेखर जी, राजकुमार जी, आशा जी, कमाल सस्देवा जी, मैं थोड़ा और नीचे जाता हूं दोस्तों, देखिए यहाँ पर आपने बहुत सारे लोगों ने लिखा है, मैं थोड़ा और कमेंट लेता हू बहुत कृष्णा हलदर जी लिख रहे हैं, बहुत सुंदर बनवाल जी गीत है आपको सतसत तमन, थैंक यू सर, गुलाब चंदर जी, आप ग्रेट हो, आल राउंडर हो, थैंक यू, बबलु कुमार जी, बहुत सुंदर गाना है, बहुत अच्छा, और आगे चलता हूं मै जगत बिष्ट जी, रंजीत राजपूत जी लिखते हैं, वेरी वेरी नाइस, कीप यूर कमेंट लाइक दिस, फॉर लॉंग, गॉड बलेस, योगिंदर राव जी, थैंक यू, आपको अच्छा भजन सुनाया, इसको भी अब सुनेंगे, राजेश कुमार जी लिखते हैं अती सुन्दर भजन जैम आता दी, धीरज पटेल, हरीश भाई, बहुत सुन्दर, सच में आपने दिल से गाया है, हनु भाई जी, थैंक यू, राम, प्यार, सिंग, अहलुवालिया जी, आपका नाम बड़ा जबरदस्त है, नाइस मैसेज अबाउट इस सुप्रीम पावर योगिंदर राव जी, हरीश जी, आपकी कितनी बहुत बड़ी महनत, कोटी-कोटी पर नाम, थैंक यू सर, दीन दयाल अगरवाल जी, तू ही तू वाला गाना सुनकर मज़ा आ गया और कोशिश जारी रखेंगे, थैंक यू, दीन दयाल जी, और नेचर एंड फ्री कॉचि क्लासिस में आपको बहुत क्या नहीं समझ में आ रहा है, करुणा मिश्रा जी, जैसी आराम, महेश जी, थैंक यू, लाल बहादूर शिंग जी, सत्यमेव जैते, वसा वड़ा जी, हरीश भाई, तमारा शरन में मेरा से, थैंक यू सर, रमेश भातेवारा जी, गुड़ी प परवा और नए साल की बहुत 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 बढ़ाई, थैंक यू, विजै सिंग जी, मैं तो मुंबई में रहा हूँ, तो मैं जानता हूँ, इस पर्व का महत तो मैं 2002 से 2005, 2006 के बीच मैं स्टार न्यूज, उस समय हेड़कोर्टर मुंबई में था, तो मैं मुंबई में रह हूँ, मुझे पता है, और हनुभाई जैसिया राम, तेज कुमार, अजमेरा जी, सिसोधिया को भारत रत्म कहा गया, वाई समिश्रा, जी लिख रहे हैं हरीज जी, आप बहुत बढ़िया गाते हैं और डांस करते हैं, थैंक यू सर्म, असीम सरकार जी, राम अगेर जी, च धन्यवाद, जैसिया राम, जै माता दी